हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरे बारे में जानना चाहोगे तो मैं बहुत बढ़िया हूँ। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं True Beauty के एपिसोड 3 के बारे में। पिछले दो एपिसोड के एक्सप्लेनेशन मेरे चैनल में ऑलरेडी अवेलेबल है, तो प्लीज आप पहले उसे देख लेना, जिससे कि आपको समझने में आसानी होगी। इस ड्रामा के हर एक एपिसोड एक दूसरे से लिंक्ड है। तो इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं जो जब स्कूल में दोस्तों के बीच खड़ी हुई होती है, तभी पीछे से लीसू आता है एंड अपने जैकेट से जू का फेस कवर करके सबके सामने से उसे दूसरे वॉशरूम में लेके जाता है। वहाँ हैंसियो भी ये सब देखता है एंड लीसू के पीछे आता है। लीसू जब वॉशरूम के बाहर वेट कर रहा होता है तभी वहाँ पर हैंसियो आके कहता है, तुम दिन दिन मेरे सहन से बाहर जा रहे हो। तो लीसू कहता है, तो तुम क्या यहाँ मेरा पता लगाने आए हो? मैं कुछ भी करूँ उससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, सो मुझे फॉलो मत करना। उसी वक्त हम देखते हैं जो वॉशरूम के अंदर अपना फेस क्लीन करके वापस से मेकअप अप्लाई कर रही होती है। इसके बाद जू जब क्लास में आती है तो उसे सब सॉरी भी बोलते हैं। तभी एक स्टूडेंट बोलती है, हमने पहले कभी भी लीसू को ऐसे किसी का हेल्प करते हुए नहीं देखा है स्कूल में। फिर जू लीसू के तरफ देख के सोचने लगती है कि शायद इसे मेरा मेकअप वाला सीक्रेट पता चल गया है। ये चीज कंफर्म करने के लिए जू जल्दी से अपने भाई के पास जाती है एंड सब कुछ उसे बताती है। तो उसका भाई बोलता है, हाँ हो सकता है, शायद इसीलिए उसने तुम्हें बचाया होगा ताकि सबके सामने तुम्हारा सीक्रेट रिवील ना हो। फिर जू कहती है, अगर उसे पता भी है तो मेरी मदद क्यों कर रहा होगा? तो उसका भाई उसे डराते हुए कहता है, शायद उसे तुमसे कोई रिवेंज लेनी होगी एंड सडनली वो वैम्पायर बन के तुम पर अटैक करे जिससे तुम्हारी सांस रुक जाए। जू ये सब सच मान लेती है एंड वहाँ से चली जाती है। जब वो क्लासरूम की तरफ जा रही होती है तभी सामने से लीसू भी आ रहा होता है। तो जू उसे देख के इमेजिन करने लगती है लीसू एक वैम्पायर बन गया है एंड उस पर अटैक करके उसका खून पी रहा है। उसी टाइम जैसे ही लीसू चलते हुए उसके पास आता है तो जू डर के वहाँ से क्लासरूम में भाग जाती है। लीसू को ये सब अजीब लगता है तो वो जू के पीछे आता है एंड कहता है, तुम मुझे देख के भाग क्यों गई? मैं तो तुम्हारे पास एक नोटबुक देने आया था। ये सुन के जू रिलैक्स हो जाती है एंड नोटबुक लेके हंसने लगती है। नेक्स्ट सीन में जू जब घर पहुंचती है तो उसके पास लीसू का कॉल आता है। लीसू उसे बोलता है, जू अभी मुझसे कॉमिक स्टोर पे मिलो, मुझे तुम्हें कुछ देना है। ये सुन के जू फटाफट से अपना ड्रेस चेंज करके मेकअप हटा के कॉमिक बुक स्टोर चली जाती है लीसू से मिलने। जब वो वहाँ पहुँचती है तो लीसू उसे गिफ्ट देता है एंड कहता है, तुमने मुझे कॉमिक बुक दिया था ना, उसके लिए thanks. वो वो गिफ्ट ले लेती है एंड कहती है, वैसे तुमने कभी मैंने स्कूल यूनिफॉर्म में नहीं देखा है एंड तुम्हारा स्कूल यूनिफॉर्म ना काफी अच्छा है। तो लीसू कहता है, अच्छा ऐसा क्या, वैसे मेरे स्कूल में ना तुम्हारी जैसी एक लड़की है। जो ये सुन के घबरा जाती है एंड हंस के बोलती है, दुनिया में हम शक्ल लोग तो होते ही है ना, वैसे तुम कौन से स्कूल में पढ़ते हो? लीसू उसे स्कूल का नाम बताता है, जिस पर जू बोलती है, मैंने तो ये स्कूल का नाम कभी नहीं सुना है। जिस पर लीसू उसे पूछता है, फिर तुम कौन से स्कूल में पढ़ती हो? तो जू दूसरे स्कूल का नाम लेती है एंड गिफ्ट लेके वहाँ से जाने लगती है। तभी लीसू उसे पीछे से जू का स्कूल वाली फुल नेम से बुलाता है एंड कहता है तुम्हें अच्छी एक्टिंग करनी नहीं आती है। जो ये सुन के रुक जाती है एंड कहती है मैं जुबल हूँ और लिमजो कंग मेरी कजिन सिस्टर है, हम एक ही जैसे दिखते हैं। जिस पर लीसू कहता है तुम्हारी आवाज भी तो सेम है। तो जो कहती है हाँ क्योंकि हम सेम ही फैमिली से है ना। फिर लीसू धीरे धीरे उसके पास आता है एंड जू के पास आके उसका बाल खोल देता है, साथ ही साथ चश्मा भी उतार देता है एंड कहता है मेरे नजर में तो तुम ही लिमजू क्योंग हो। तभी वहाँ पर जू की मम्मी आती है, जू को लिमजू क्योंग बोल के बुलाती है। तो लीसू वहाँ पर हंसने लगता है क्योंकि वो अब कंफर्म हो गया था। जो तुरंत बोलते हैं हाँ तो मैं ही हूँ लिमजू क्योंग, तो क्या कर लोगे तुम, यह बोल के वो वहाँ से चली जाती है। घर पहुँच के वो एकदम से उदास होके बैठ जाती है एंड सोचती है उसकी लाइफ खराब हो गई है। लीसू भी घर पहुँच के देखता है उसके पास जू का हेयरबैंड रह गया है एंड वो देख के वो सोचने लगता है एक दिन जू ने स्कूल में उसे एक बैग दिया था। लीसू ने वो बैग पहले ही खोल के देख लिया था कि उसके अंदर जैकेट के साथ कॉमिक बुक भी है। बुक के ऊपर एक स्टिकी नोट पे ये लिखा हुआ था मेरे मेकअप वाली बात को सीक्रेट रखने के लिए thanks. पर उसी टाइम पीछे से जू आके कुछ और बहाना देके बैग लेके चली जाती है। तभी लीसू को पता चल गया था एक्चुअल सीक्रेट एंड उसने जू का नंबर स्कूल में ही एक क्लासमेट से पता किया था। उसके बाद नेक्स्ट बार उसने जब जू को मिलने के लिए बुलाया था तब जू हेलमेट पहन के मिलने आई थी। जब वो वॉशरूम गई थी तब लीसू ने उसे बोलते हुए सुना था अगली होना भी बहुत परेशानी की बात है लाइफ में। ये सब सोचने के बाद लीसू वो हेयर बैंड अपने पास रख लेता है। इधर जो घर में ऐसे बिहेव कर रही होती है कि उसकी लाइफ खत्म हो गई है एंड घर के कामों में उसका ध्यान नहीं होता। नेक्स्ट डे जो एकदम से लेडी डॉन टाइप मेकअप करके स्कूल जाती है ताकि वो लीसू के सामने अपने डर का सामना कर पाए। पर जैसे ही वो स्कूल में लीसू के पास जाती है तो लीसू उसे उसका हेयर बैंड दिखाता है, जिसे देख जो घबरा जाती है एंड लीसू के सामने बैठ के रिक्वेस्ट करती है कि उसका सीक्रेट वो किसी को ना बताए। जिस पर लीसू कहता है कि हाँ मैं किसी को नहीं बताऊंगा, बदले में मैं जो जो बोलूंगा तुम्हें वही वही करना पड़ेगा। जू के पास कोई और ऑप्शन नहीं होता तो वो ये शर्त मान लेती है। इसके बाद हम जू के बड़ी सिस्टर को देखते हैं जो कि वही सेम स्कूल के सामने कॉफी वाले शॉप पे आई होती है। वहाँ पर वो मिस्टर हैंस को वापस से देखती है जिनका कार खराब हो गया था। जू की बहन उनकी कार ठीक करने में मदद भी करती है। मिस्टर हैंस को ये सब काफी अच्छा लगता है। दोनों आपस में बातें करते हैं। फिर जू की सिस उन्हें फिर से मिलने के लिए बताती है एंड वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं जो क्लासरूम में होती है एंड लीसू को विंडो से धूप लग रही होती है तो जो वहाँ पर आके फट से विंडो को पर्दे से कवर कर देती है एंड स्माइल के साथ अपने सीट पे जाके बैठ जाती है। लीसू को ये सब देख के मजा आता है। तभी जू के पास लीसू का एक मैसेज आता है, मुझे प्यास लगी है। जू ये देख के तुरंत एक ड्रिंक लेके आती है एंड लीसू को देख के कहती है ये लो तुम्हारा फेवरेट ड्रिंक। लीसू तुरंत उसे एक दूसरा काम देता है, कहता है कि उसके सारे नोट्स क्लास टीचर के कैबिन में दे आए। जू जब वो नोट्स देने जाती है उसे फिर से हैंसियो रोक लेता है बीच में एंड हेलमेट के बारे में पूछता है। तो जू बोलती है मैं भूल गई थी एंड कल पक्का वापस कर दूंगी। ये सुन के हैंसियो उसे जाने देता है। वहीं पर पीछे हैंसियो के दोस्त भी होते हैं एंड वो लोग कहते हैं ये लड़की शायद तुम्हारा अटेंशन पाने के लिए ऐसा कर रही होगी। लीसू क्लास में जू के बारे में सोच के स्माइल कर रहा होता है। तभी सामने से सूजिन आती है एंड कहती है तुम क्या देख के हंस रहे हो, मैंने तुम्हें सालों बाद हंसते हुए देखा है। जिस पर लीसू कोई जवाब नहीं देता। तभी सूजिन के पास उसके पापा का एक मैसेज आता है जिसमें लिखा हुआ होता है आज जल्दी घर आना, आज हम साथ में मिस्टर चॉय के साथ डिनर करेंगे। वो मैसेज देख के सुजिन एकदम से गुस्सा हो जाती है एंड वॉशरूम में जाके अपना हाथ बार बार वॉश करने लगती है, जैसे कि उसके हाथ में कोई स्मेल आ रही होती है, उसे वो साफ करना चाहती है। इधर जो घर आके सबसे पहले हैंसियो का हेलमेट ढूंढने लगती है पर उसे वो वहाँ अपने रूम में नहीं मिलती। तो वो हेलमेट के बारे में अपने पापा से पूछती है तो उसका पापा उसे बताता है कि तुम्हारा भाई लेके गया था एंड उसे उसने किसी को बेच दिया है। ये सुन के जू को बहुत गुस्सा आता है एंड वो अपने भाई के पास जाके उसे मारने लगती है। ये सब जू की मम्मी देख लेती है एंड दोनों को डांटती है। उसके बाद दोनों को कहती है कि एक दूसरे से सॉरी एंड लव यू बोलो, साथ में पनिशमेंट भी देती है। जो अपने भाई को बताती है कि वो हेलमेट ना हैंसियो की है, सो याद से ले आना। तभी जू के पास लीसू का एक मैसेज आता है, मुझसे प्ले ग्राउंड पे मिलो एंड साथ में एक कॉमिक बुक ले आना दस मिनट के अंदर। जो वहाँ से भाग के कॉमिक स्टोर चली जाती है बुक लेने, पर जो कॉमिक बुक उसे चाहिए था वो पहले ही किसी बच्चे ने ले ली होती है। तो जो उस बच्चे को आइसक्रीम दे के मनाने लगती है ताकि वो बच्चा कॉमिक बुक उसे दे दे, साथ में फनी डांस भी करती है। इधर क्योंकि जू लेट थी तो लीसू उसे ढूंढते हुए वहाँ आ जाता है तो देखता है जो रोड पे ही डांस कर रही होती है एक बच्चे के सामने। लीसू को ये सब बहुत फनी लगता है एंड वो वहाँ से चला जाता है। जो बच्चे से कैसे भी करके बुक लेके लीसू के पास जल्दी से आती है एंड बुक देके वहाँ से चली जाती है। ऐसा एक दो बार और होता है। नेक्स्ट डे जो स्कूल जाके सबसे पहले हैंसियो से मिलती है एंड एक लेटर देती है और कहती है मेरे जाने के बाद इसे जरूर पढ़ना, जिसे देख हैंसियो के दोस्तों को लगता है शायद ये लव लेटर है। पर हैंसियो जब लेटर को खोल के पढ़ता है तो उसमें लिखा हुआ होता है डियर हैंसियो प्लीज इस लेटर को शांत होके पढ़ना क्योंकि तुम्हारा जो हेलमेट है ना वो मेरे भाई ने किसी को भेज दिया है एंड एक हफ्ते के अंदर मैं उसे तुम्हें वापस ला के दूंगी, परेशानी के लिए सॉरी। ये पढ़ के हैंसियो को गुस्सा तो आता है पर वो अपने दोस्तों के सामने बता नहीं पाता। नेक्स्ट सीन में जो अपने फ्रेंड्स के साथ लंच करने जा रही होती है तो तभी उसके पास लीसू का मैसेज आता है एंड वो वहाँ से भाग के चली जाती है। जू का बिहेवियर सूजिन को काफी अजीब लगता है तो वो उसके पीछे आने लगती है एंड देखती है कि जो हैंसियो से जाके बात कर रही है, जिस पर सूजिन को लगता है शायद हैंसियो जू को परेशान कर रहा होगा। तो वो हैंसियो के पास जाती है एंड कहती है तुम जू को क्यों परेशान कर रहे हो, आगे से ना ये सब मत करना वरना ठीक नहीं होगा। इस तरफ जू ली सू से टेरेस पे मिलती है, जहाँ पर वो देखते हैं ली सू ने बहुत सारा खाना रखा है टेबल पर एंड वो जू को ये सब कुछ खाने के लिए कहता है। इतना सारा खाना देख के जू बहुत खुश हो जाती है एंड सब कुछ मिक्स करके खाने लगती है। वो लीसू को भी थोड़ा सा खाने के लिए कहती है। जब लीसू वो खाना खाता है तो लीसू को भी वो बहुत टेस्टी लगता है। तभी लीसू उससे कहता है स्कूल के टैलेंट शो में तुम्हें पार्टिसिपेट करना है। जू भी मान जाती है एंड सिंगिंग के लिए प्रैक्टिस करने लगती है, पर जू को लगता है ये सिंगिंग वाला काम ना उसके लिए नहीं है, तो वो स्टेज पे जाके डांस परफॉर्म करती है। ये सब कुछ लीसू भी देख रहा होता है एंड उसे जू का डांस काफी पसंद आता है, पर क्योंकि वो स्कूल का टैलेंट शो होता है तो स्कूल के टीचर जू पे काफी गुस्सा होते हैं एंड उसको डांटते हैं। जू बहुत एम्बेरस फील करती है एंड रोते हुए वहाँ से भाग के आ जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं हैंसियो अपने मॉम से हॉस्पिटल में मिलने आया होता है। उसकी मॉम काफी बीमार होती है। वो हैंसियो से कहते हैं कि वो बाइक ना चलाए। जब हैंसियो अपनी माँ से मिलके जा रहा होता है तभी उसे हॉस्पिटल में जू के पापा भी दिखते हैं, पर उसे देखने के बाद हैंसियो काफी गुस्सा हो जाता है। इधर हम देखते हैं जू स्कूल से घर आई होती है तो जू की मम्मी उस पर गुस्सा करके कहती है तुम रोज स्कूल में मेकअप लगा के क्यों जाती हो, ये सब तुम ना कॉलेज जाने पर करना, अभी तुम अपना ध्यान पढ़ाई पर दो। तो जू कहती है क्योंकि वो स्कूल में मेकअप लगा के जाती है तभी उसके आज बहुत सारे फ्रेंड्स हैं एंड सभी उससे अच्छे से बात करते हैं। तो जू की मॉम उसे बोलती है मेकअप लगा के क्या होगा जब तुम्हारी रियल फेस ही अगली है और तुम्हारे पास अच्छी जॉब नहीं होगी तो फ्यूचर में तुम्हें कौन शादी करेगा। जू को उसकी मॉम की बात काफी बुरा लगता है और वो सैड होकर अपने रूम में आके लेट जाती है। तभी उसका भाई उसके रूम में आके हैंसियो का हेलमेट दे के चला जाता है। जो अपने फोन में अपनी सोशल मीडिया की पोस्ट देख रही होती है तो वो देखती है सैमी ने उसके पिक को लाइक किया है। जो सोचती है वो मेकअप के साथ कितनी ज्यादा प्रीटी एंड कॉन्फिडेंट दिखती है, जबकि रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं है। तभी जू के पास ली सू का एक मैसेज आता है, दस मिनट के अंदर मुझसे प्ले ग्राउंड पे मिलो एक कॉमिक बुक के साथ। जू काफी रेस्टलेस फील करती है, फिर भी वो कॉमिक बुक लेने कॉमिक स्टोर चली जाती है। जब वो लीसू के पास जा रही होती है तभी बारिश होने लगती है और उसके पास अम्ब्रेला भी नहीं होता। भागते हुए वो रोड पर एक बंदे से टकरा जाती है एंड गिर जाती है। वो बंदा काफी नशे में होता है एंड वो जू को देख के बहुत इंसल्ट करता है। ये सबसे जू काफी ज्यादा परेशान हो चुकी होती है। जू जब प्ले ग्राउंड में पहुंचती है तो लीसू देखता है जू के पैर में चोट लगी है। जू कुछ बोले बिना ही लीसू को बुक दे देती है। तो लीसू उसे पूछता है तुम्हारे पास अम्ब्रेला नहीं है क्या? तो जू बोलती है तुमने जो मंगवाया है वो तो तुम्हें मिल गया है ना, तो मैं चलती हूँ। लीसू बोलता है मैंने तुम्हें इस तरह से आने के लिए नहीं बोला था। जिस पर जू बोलने लगती है तुम में एंड बाकी सब में कोई डिफरेंस नहीं है, सब मुझे परेशान करते हैं सिर्फ मेरे लुक के कारण। मेरे सीक्रेट जानने के बाद तुम मुझसे सारा काम करवा रहे हो, मेरा मजाक बना रहे हो, इसमें मेरी क्या गलती है बोलो कि मैं अगली हूँ।
सब मुझसे इतना नफरत क्यों करते हैं? मैं कितना भी मेकअप अप्लाई कर लूँ बट मेरी रियलिटी ना यही है। मैं दूसरे स्कूल से जैसे ही स्कूल में ट्रांसफ़र हुई तो तुम्हें भी मेरा सीक्रेट पता चल गया। एंड मैं एक भी रात टेंशन बिना सो नहीं पाई कि अगर तुम स्कूल में सबको मेरा ये राज बता दोगे तो क्या होगा। इसी कारण तुम जो भी बोलते हो मैं वो करती हूँ। पर तुमने कभी ये सोचा है मुझे ये सब कितना बुरा लगता है? अगर तुम्हारे साथ भी ऐसा हो तो तुम कैसा फील करोगे? प्लीज आगे से ऐसा किसी और के साथ मत करना। ये सुन के लीसू को रियलाइज होता है कि उसने जू के साथ गलत किया है, तो वो अपना जैकेट उतार के जू को देता है एंड एक जगह पे बिठा के कुछ मेडिसिन लाने चला जाता है। जब वो मेडिसिन लेके आ रहा होता है तब हैंसियो उसे देख लेता है एंड फॉलो करने लगता है। हैंसियो देखता है लीसू कोई लड़की के साथ है, वहाँ वो लड़की का फेस देख नहीं पाता है। ये सब देख के हैंसियो को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इधर लीसू आके जू के पैर में मेडिसिन एंड बैंडेड लगा देता है एंड साथ में सॉरी भी कहता है। नेक्स्ट डे स्कूल में हैंसियो लीसू एंड जू को इशारों में बात करते हुए देखता है तो उसे लगता है शायद कल वाली लड़की यही होगी। हैंसियो लीसू के पास जाके कहता है सो तुम तो काफी खुश होंगे ना एक दोस्त को जान से मारने के बाद। एंड लीसू को धक्का मार के उसका लंच नीचे गिरा देता है। फिर लंच टेबल में वो जू के पास में जाके बैठता है। सारे स्टूडेंट उन्हें ही देख रहे होते हैं। जू हैंसियो से पूछती है क्या तुम यहाँ हेलमेट के बारे में पूछने आए हो? तो हैंसियो कहता है नहीं, मुझे तुम्हारे साथ लंच करना है। ये सब लीसू देख रहा होता है एंड एकदम से गुस्से से हैंसियो के पास आके उसका कॉलर पकड़ लेता है, जिस पर हैंसियो एक डेविल सा स्माइल लेता है। यहीं पर ये एपिसोड एंड होती है। मैंने पूरी एपिसोड डिटेल में समझाने की कोशिश की है, सो इसीलिए ये वीडियो थोड़ा लॉन्ग हुआ है। आशा करते हैं आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अपना राय comment सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आप हमारे चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करना, जिससे कि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। आज के लिए यही तक, मिलता है नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए bye. Thanks for watching and have a great day.